Markram के आने से भी नहीं पड़ा कोई फर्क, हो गई SRH फिर बर्बाद, बुरी तरह पिट के फिर हार गई हैदराबाद। क्या बात है यार, ये मतलब क्या हो रहा है। पहले markram को आपने कैप्टन बना दिया है, केन विलियमसन भैया को आपने धक्के मार के जो निकाला है, बाहर का रास्ता दिखाया है। उसके बाद आपने सोचा साउथ अफ्रीका के तीन player Marco Jansen, Heinrich Klaasen और एडन markram आपको जिता देंगे एक और टाइटल, जैसे आप जीते थे 2016 में, लेकिन नहीं हो पाया ना भाई, क्योंकि अभी तो दो मैच हुए, लेकिन दो मैच में भी ऐसा कुछ फर्क तो पड़ा नहीं। हालांकि पहले मैच के अंदर ये तीन खिलाड़ी थे नहीं, पर दूसरा मैच जिसमें सबको उम्मीदें थी कि भाई markram आ जाएंगे, अब तो कैप्टन वापस आ जाएगा, भूवी भाई के बस की नहीं है, लेकिन markram आके जो आग लगाएंगे भाई, पूरे एक बॉल खेली उन्होंने, <laughs> गोल्डन डक पे जो है वो आउट होके गए हैं एडन markram, जो हैदराबाद के कैप्टन थे। बाकी कैसा रहा कल का मैच ये सब बता देता हूं मैं आपको इस video में। मुस्कुराइए, आप लखनऊ में हैं, ऐसा करके हैदराबाद के लोगों को बुलाया था लखनऊ वालों ने कि आओ हमारे पास खेलो, तो सिक्का उछला और भाई गिरा भी markram भैया के हक में। तो उन्होंने कहा चलो भाई हैदराबाद से तुम आए हो, बिरयानी तो लेके आए नहीं, तो लखनऊ में टुंडे कबाब ही खा लो। लेकिन नहीं, उन्होंने कहा नहीं हम तो बल्लेबाजी करेंगे पहले, फिर टुंडे कबाब खाएंगे तुमको हराने के बाद। अब लखनऊ भी प्रेशर में थी क्योंकि एक मैच जो था वो उन्होंने जीत लिया था, दूसरा मैच जो था वो ऐसा हो गया था। तो बैटिंग थी हैदराबाद की, तो भाई शुरू करते हैं इनके स्कोर कार्ड से, क्योंकि भाई मज़ा सा तो नहीं आया हैदराबाद की बैटिंग देख के। क्या सोच के इन्होंने पहले बैटिंग करने का डिसीजन लिया था कि भाई क्यों हम पहले बैटिंग कर रहे हैं। तो भाई पहले जो सबसे पहले निकले अनमोल प्रीत सिंह, तो भाई अनमोल प्रीत सिंह एक अच्छे, इनको मुझे लगता है अपकमिंग बैट्समैन नज़र आ रहे हैं, अपकमिंग ओपनर नज़र आ रहे हैं, क्योंकि 26 बॉलों में 31 रन मारे इन्होंने, 120 का स्ट्राइक रेट था, हालांकि कोई बहुत अच्छा नहीं था। लेकिन इनके साथ जो भाई लेजेंडरी प्लेयर हैं IPL के मयंक अग्रवाल, जिनको सब लोग सोच रहे थे कि शायद हैदराबाद का कैप्टन बनाया जाएगा। बहुत टाइम से हैदराबाद एक जो फॉरेन प्लेयर है उनको कप्तान बनाने की कोशिश करती रहती है। पहले वार्नर थे 2016 में जब टाइटल जीते थे, उसके बाद कुछ समय केन विलियमसन थे, अब एडन markram है। तो सब लोग सोच रहे थे मयंक अग्रवाल बनेंगे, इतने सीनियर खिलाड़ी आए हैं, पंजाब से निकल के आए हैं। हालांकि पंजाब पिछली बार कुछ कर नहीं पाई थी और पंजाब ने भी इनको धक्के मार के बाहर कर दिया था, पर मयंक अग्रवाल को कैप्टन नहीं बनाया गया और यही हुआ, उन्होंने 7 बॉलों पे 8 रन मारे, वो भी निकल गए। क्या रे भाई, इतना पैसा में इतना ही मिलेगा, अगर मेरे को कैप्टन आप नहीं बनाओगे तो मैं रन भी नहीं मारेंगा ना। तो भाई यही हुआ। पर राहुल त्रिपाठी आए और राहुल त्रिपाठी जिस तरीके से India में खेल रहे थे कि मतलब 15-16 बॉलों में जब ये 35 रन मारने की काबिलियत रखते हैं, तो और आप इंटरनेशनल स्टेज पे इतना बढ़िया खेल सकते हो, तो भाई हैदराबाद के लिए क्यों नहीं खेल रहे राहुल भाई? ये रा, ये सारे राहुल्स में कोई दिक्कत आने लग गई है क्या? वहाँ klrahul, Rahul Dravid और अब ये राहुल त्रिपाठी भी राहुल द्रविड़ की तरह खेल रहे हैं। 41 बॉलों खेल के इन्होंने 35 रन मारे यार।
मतलब क्या सोच रहे थे राहुल त्रिपाठी, मेरे को तो समझ ही नहीं आया भाई। पचासी का स्ट्राइक रेट, मतलब सौ से नीचे का स्ट्राइक रेट तो सौ का भी मैं सोचता हूँ बहुत घटिया स्ट्राइक रेट है, क्योंकि बॉल ही 120 है यार। 120 में से 41 बॉलें तो ये त्रिपाठी साहब ही खेल गए। तो अब त्रिपाठी भाई, तो आपने माना मैंने आपने मिर्जापुर थोड़ा ज़्यादा देख लिया है, लेकिन ऐसी परफॉर्मेंस थोड़ी दोगे यार। इकतालीस बॉलों पे 35 रन, बाकी Markram जो है वो एक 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 भी रन नहीं बना पाए। <laughs> एक बॉल खेली और गोल्डन डक पे आउट हो गए, बोल्ड मारा कृणाल पांड्या ने। भाई Krunal Pandya was on fire, जहां पे हार्दिक पांड्या उतनी अच्छी परफॉर्मेंस नहीं दे पा रहे हैं, तब भी उनकी टीम गुजरात तो जीती रही है, लेकिन the brother of Hardik Pandya, the bigger Pandya, Krunal Pandya, उन्होंने कल भाई बहुत बढ़िया खेला और आते ही अपने पहले दूसरे विकेट के पहले दूसरे ओवर के अंदर, माफ कीजिए, पहले दूसरे ओवर के अंदर जो है उन्होंने दो विकेटें निकाल दी। तो यहाँ पर Markram को पहली बॉल पे बोल्ड किया, उसके बाद आए इंग्लैंड की टीम को जो अपकमिंग सितारा नजर आ रहा है कि भाई ये बंदा हमें चांद पे लेके जाएगा, क्योंकि ओडीआई वर्ल्ड कप भी जीता था, टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप भी जीता, लेकिन हैरी ब्रूक ये भाई छोटा सा लड़का है और भाई मात्र 24 साल का, 2000 में पैदा होने से जस्ट रह गया, 1999 की पैदाइश है, लेकिन बहुत अच्छा खेला था इन्होंने पीएसएल के अंदर। बट बेटे वो था पाकिस्तान, तो पाकिस्तान में जो सीमेंटेड पिचें बनी है उस पर आती है बॉल बिल्कुल बल्ले पे, तो India तो वैसा नहीं है ना, यहाँ पे तो बॉल थोड़ी मूव करेगी ना, इधर उधर होगी। तो भाई रवि बिश्नोई ने कहा लो स्पिन मैं डाल के दिखाता हूँ, तो भाई रवि बिश्नोई की बॉल पे इनको भाई आगे निकलेगी, बढ़ के मैं छक्का मारूंगा, लेकिन ना भाई पीछे पूरन थे, पूरन ने नहीं की कोई गलती, खिला दिया चूरन और कर दिया स्टंप। तो भाई हैरी ब्रूक को भी वापस जाना पड़ा। उसके बाद वॉशिंगटन सुंदर आए, 28 बॉलें खेली इन्होंने और मारे 16 रन। सुंदर ने बिल्कुल ही बदसूरत पारी खेली है भाई। अगर टी ट्वेंटी आप अपने दिमाग में रखो यार, 120 बॉलें होती है, उसमें 28 बॉलें खेल के 16 रन मारे हैं वॉशिंगटन भाई ने। यार हम तो इनको अपकमिंग टीम में India टीम का मेंबर बनते हुए देख रहे थे, ये 28 बॉलों में 16 रन मारने से टी ट्वेंटी में तो नहीं चलेगा मामला भाई। और उसके बाद जिस बंदे से जीरो एक्सपेक्टेशन थी, जिनको दमाद बना रखा है SRH ने, अब्दुल समाद, वो आके भाई 10 बॉल पे 21 रन मार गए। पहले दो मैच में नहीं खेला भाई, वो भरे बैठे थे अंदर से कि भाई मुझे नहीं खिलाया, मैं मेरे को एक मौका दे दो, एक मौका दे दो, मैं मैं बताता हूँ क्या कर सकता हूँ। तो भाई 10 बॉलें उन्होंने खेली, दो छक्के मारे, एक चौका मारा और भाई 210 के स्ट्राइक रेट से 21 रन बना के एक इनके 21 रन की बदौलत है जो ये टीम 121 रन पे पहुंच पाई है। क्योंकि उसके बाद उमरान मलिक तो भाई डायमंड डक पे आउट हुए हैं। अगर आपको नहीं पता डायमंड डक क्या होता है, तो जैसे गोल्डन डक होता है पहली बॉल पे, डायमंड डक होता है जीरो बॉल पे जीरो रन मार के आउट हो गए। <laughs> ये बेचारे उमरान मलिक आए थे नॉन स्ट्राइकिंग एंड पे, इनको भाई रन मारने के लिए बुलाया, कह रहे आजा आजा आजा, भाग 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 भाग, फिर उनको मना कर दिया, सॉरी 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 मैं तो नहीं भाग सकता। तो भाई ये रन आउट हो गए बंदे, तो एक भी बॉल नहीं खेली इन्होंने और इनको जाना पड़ा। भुवनेश्वर ने भी एक भी बॉल नहीं खेली और हालांकि बैटिंग करने का भी मौका उनको नहीं मिला। तो यहाँ पे भाई कुल मिला के 121 रन मारे थे हैदराबाद की टीम ने और वहीं एक दो तीन चार पाँच छः सात लोगों ने बॉल डाली और अमित मिश्रा जी को भाई ओवर मिला, मात्र तेईस रन दिए चार ओवर उन्होंने, 5.8 की इकोनॉमी। वहीं रवि बिश्नोई ने चार ओवर में 16 रन दे के एक विकेट ली है। तो ये जो थे वो टॉप परफॉर्मर्स थे। और वहीं पे कृणाल भाई पांड्या भाई जो है वो चार ओवर में 18 रन और तीन विकेट निकाली भाई इन्होंने। तो बहुत शानदार परफॉर्मेंस थी भाई लखनऊ के बॉलर्स से। और उसके बाद जब बैटिंग करने भी आई तो भी उन्होंने भाई कोई कसर नहीं छोड़ी, चाहे काइल मेयर्स थे, उनको पता था भाई अब 122 रन, 120 बॉलों में 122 रन मारने हैं तो कितना ही मुश्किल है। हालांकि काइल मेयर्स जो रेड हॉट फॉर्म में चल रहे हैं, उन्होंने 14 बॉलों में 13 मारे। राहुल KLrahul, तो जब राहुल त्रिपाठी कुछ कर नहीं पाए तो राहुल ने कहा जब एक राहुल कुछ नहीं कर पाया तो दूसरा राहुल तो करके दिखा सकता है। तो KLrahul ने 31 बॉलों में मारे 35 रन, दीपक हुडा ने 7। दीपक हुडा भाई फॉर्म में नहीं चल रहा यार बंदा, मतलब बहुत उम्मीदें थी मेरे को इस बंदे से कि आएगा India में पहले 17 मैच जो India में जब ये खेले, इनके पहले 17 मैच जो India टी ट्वेंटी खेली है उसमें से India एक भी मैच नहीं हारी थी। इनकी स्ट्रीक थी कि दीपक हुडा जब जब खेल रहे हैं, चाहे इनको ओपन पे भेज दिया, 2 डाउन भेज दिया, 4 डाउन भेज दिया, 5 डाउन भेज दिया, हर जगह रन मार रहे थे। लेकिन IPL में तो भाई फिलहाल ये रन नहीं मार रहे हैं। 8 बॉलों में 7 रन मार के इनको जाना पड़ा। कृणाल पांड्या बॉलिंग में 3 विकेटें, बैटिंग में 23 बॉलों पे 34। तो भाई 16 ओवर तक इन्होंने 127 मतलब छक्का मारा, 121 टाई हो गया था। उसके बाद लास्ट बॉल पे छक्का मार के जो है वो मैच खत्म किया। स्टोइनिस को भी मौका मिला, 13 बॉलों पे 10 मारे। रोमारियो शेफर्ड गोल्डन डक, बाकी रोमारियो शेफर्ड से कोई उम्मीद भी नहीं करता कि ये बहुत अच्छी बैटिंग करे। निकोलस पूरन 6 बॉलों पे 11। तो जो आखिरी जो छक्का निकला था वो निकला था पूरन के बल्ले से। तो भाई पूरन ने यहाँ पे 16 ओवर, मतलब 16वें ओवर की जो आखिरी बॉल थी, 15वें ओवर की आखिरी बॉल, जैसी 16 ओवर कंप्लीट हुए भाई छक्का मारा लास्ट में, मैच कर लिया अपने नाम। तो भाई SRH जो पॉइंट्स टेबल के सबसे नीचे बैठी हुई है, उनके पास मौका था कि दूसरे मैच में Markram के कप्तानी के अंदर ऊपर आ सके, लेकिन नहीं, LSG ने ऐसा नहीं होने दिया। तो फिलहाल आप लोगों को क्या लगता है भाई ये SRH कहाँ खत्म करेगी और किस तरीके की इनकी टीम है, क्या-क्या इनको बदलाव करने चाहिए अपनी टीम के अंदर, तो ये भाई ये तो पता होना चाहिए ना SRH को। तो आप लोग बताओ, अगर अब SRH को नहीं पता लग रहा, क्या पता हमारे Uncut की वीडियो के कमेंट्स देख के ही वो चेंज कर दे थोड़ा। तो आप बताओ क्या SRH की टीम में चेंज होना चाहिए और क्या क्विंटन डिकॉक को मौका मिलना चाहिए lucknowsupergiants में, क्योंकि चारों जो प्लेयर्स हैं इनके फॉरेन प्लेयर्स वो बढ़िया खेल रहे हैं। तो अब क्विंटन डिकॉक को किसकी जगह लाया जाए? क्या निकोलस पूरन की जगह, क्या मार्कस स्टोइनिस की जगह? आप लोग बताओ कमेंट के अंदर। बाकी कोई दुख दर्द पीड़ा है भाई वो भी कमेंट में लिख दो, हम पूरा जवाब देंगे, आप टेंशन मत लो। IPL चलेगा दो महीने तक, हम दो महीने तक आपके लिए लाइव और वीडियोस लेके आते रहेंगे। आप कहीं मत जाइए, बस फॉलो कर लीजिए Uncut को फेसबुक पे, यूट्यूब पे, इंस्टाग्राम पे, हर जगह जहां Uncut दिखता है फॉलो दबाओ, ठोको भाई ठोको और देखते रहो Uncut.